राधे राधे दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं कान्हा जी के लिए pichkari. तो उसके लिए लिया है मैंने ये डिस्पोजेबल कप और सीरीन्स। सीरीन्स का जो बैक का पोर्शन है जो ब्लैक कलर का होता है उसको मैंने ग्रीन कलर एक्रेलिक पेंट से कलर कर दिया है। तो ये सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसको सूखने के लिए हम छोड़ देते हैं। और तब तक हमने ये जो कप लिया था उसको कलर कर लिया है ब्लैक रेड कलर से। और इसके जो ऊपर का पोर्शन है जो ये गोल सा होता है उसको हम काट के रख देंगे, उसको फेंकना नहीं है। क्या करना है ये मैं बाद में बताऊंगी, तो आप ये वीडियो देखते रहिए। और देखिए इसका ऊपर और नीचे दोनों तरफ हम ये ऐसे लेस चिपका देंगे। आप कोई भी लेस ले सकते हैं। मैंने होली का ये बकेट बना रही थी तो थोड़ा कलरफुल लेस लिया है, क्योंकि होली है तो कलर्स तो होने ही चाहिए और हमारे कान्हा जी का फेवरेट फेस्टिवल है ये। तो देखिए बस ये चिपक गया। अब हम इसमें लेंगे ये गोटे का फूल और गोटे का फूल के ऊपर हम चिपकाएंगे पॉम पॉम। पॉम पॉम भी मैंने कलरफुल लिया है और इसमें मैंने ये चार गोटे का फूल लिया है, चिपकाया है और उसके ऊपर हर एक के ऊपर अलग-अलग कलर के पॉम पॉम चिपकाए हैं। तो देखिए ये इस तरह से हमें चिपका देना है चारों तरफ और दो फूल के बीच में हम एक गोल मिरर चिपका देंगे। तो ये बन गई हमारी बाल्टी। इसका हैंडल कैसे बनाना है ये भी मैं बताऊंगी। तो तब तक हमारी वो pichkari जो है वो सूख गई है, तो उसके ऊपर हम बैक पोर्शन छुप गया है, ऊपर हम रेड कलर का कपड़े से कवर कर देंगे और ऊपर गोटा लगा देंगे। वो गोटा चौड़ा लग रहा था तो मैंने डबल फोल्ड करके चिपकाया है। आपके पास पतला गोटा हो तो आप वो चिपका सकते हैं। और ऊपर और नीचे भी हम गोटा चिपका देंगे। और इसके ऊपर जो सीरीज के ऊपर वाला पोर्शन है ये खाली ना रहे, इसलिए इसके ऊपर हमने स्टोन चिपका दिया है। अब ये जो दो गोटे की हमने लाइन दी थी उसके बीच में हमने ये मिरर से डिज़ाइन बना दी है। देखिए ऐसे दो पत्ती शेप की मिरर ली है और एक उसके बीच में एक गोल स्टोन या कुंदन कुछ भी आप चिपका सकते हैं, मोती भी चिपका सकते हैं। इसकी जितनी डिटेलिंग आप करना चाहें उतना ही सुंदर लगेगा। हमारे कान्हा जी को तो वैसे भी कलरफुल चीज़ें, चमकीली चीज़ें बहुत पसंद आती हैं। तो बस ये तैयार हो गया kanhaji ki pichkari। अब इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि वर्किंग pichkari है ना तो गीली होके ये उतर जाएगी अगर अच्छे से प्रॉपरली नहीं सूखेगी तो। अब इसके पीछे हम लगा देंगे मोती। बस देखिए बन गई kanhaji ki pichkari। और अब ये जो हमने वो काटा था ना गोल ऊपर का, उसको ऐसे बल देकर उसके ऊपर हम ये गोटा लपेट देंगे तो ये बाल्टी का हैंडल हो जाएगा और वो ग्लूगन से हम स्टिक कर देंगे। देखिए तो ये बाल्टी बन गई। अब इसमें मैं आपको कलर भर के दिखाती हूँ। मैंने इसको रोली से किया है कलर और देखिए ये एकदम वर्किंग pichkari है। इसमें आपका एकदम काम कर रही है। तो अब ये Laddu Gopal जी हमारे सखियों के साथ देखिए होली खेलने बैठ गए हैं। तो इसकी झांकी जो हमने ये मैंने ये पेड़ बनाया है, इसके लिए आप सेकंड पार्ट ज़रूर देखिएगा, वो मैं बताऊंगी कैसे बनाया है। और सखियों का वीडियो तो हमारे Haldi platter के वीडियो में है ही, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए अब कान्हा जी कैसे पीछे से छुप कर राधा जी पे pichkari मार रहे हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.